नमस्कार, KKR NEWS में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कंचन सिंह राजपूत। आइए शुरुआत करते हैं खबरों की ओर।
जबलपुर जिले में अब 10 तहसील की जगह 22 तहसील होंगे, जिसकी अधिसूचना राजस्व विभाग ने जारी कर दी है। दो तहसील पाटन विधानसभा में ही बनाई जाना है, जिसको देखकर बरेली विधायक संजय यादव रूठ गए हैं और सरकार पर उपेक्षा करने का आरोप लगा रहे हैं। गौरतलब है, पाटन को तोड़कर कटंगी तहसील और मझौली को तोड़कर पौधा तहसील का निर्माण होगा, जबकि बरगी विधानसभा में भी विधायक संजय यादव नई तहसील बनाने की मांग लंबे समय से करते आ रहे हैं, लेकिन उनकी उम्मीदों में पानी फिर गया है। जिसके बाद वे सरकार से रूठ गए हैं और शिवराज सरकार पर बरगी विधानसभा को लेकर उपेक्षा करने का आरोप लगा रहे हैं। बरगी को तहसील न बनाए जाने पर क्षेत्रीय विधायक संजय यादव ने सरकार पर अपेक्षा करने का आरोप लगाते हुए शिवराज सरकार पर हमला बोला है। उन्होंने कहा, शिवराज सिंह आदिवासी विरोधी है, बरगी आदिवासी बाहुल्य क्षेत्र है, आदिवासियों के पास सुविधाएं न पहुंच सके, इसलिए बरगी को तहसील नहीं बनाया गया, जबकि विधानसभा में आश्वासन दिया गया था, उसके बाद भी कैबिनेट ने इसे नहीं लाया। यदि बरगी विधानसभा में तहसील नहीं बनाई जाती तो मैं कोर्ट के शरण में जाऊंगा। वहीं पाटन विधानसभा को नई तहसीलों की सौगात मिलने पर अजय विश्नोई ने शिवराज सिंह को धन्यवाद दिया और कांग्रेस विधायक संजय यादव पर पलटवार करते हुए कहा कि 28 महीने की KamalNath सरकार ने सबसे ज्यादा काम बरगी के लिए स्वीकृत किए थे, तब से उपेक्षा क्यों नहीं याद आई। अपेक्षा की शुरुआत KamalNath सरकार ने की थी, उन्हीं से पूछना चाहिए कि आखिर बरगी विधानसभा की अपेक्षा क्यों की जा रही है। मझौली तहसील में पिचासी हल्के और 224 राजस्व ग्राम है। मुख्यालय से हलकों की दूरी 24 किलोमीटर तक है, जिसकी वजह से लोगों को मुख्यालय तक आने में परेशानी होती रही है। यही कारण है कि पौधा कटंगी के अलग अलग नई तहसील बनाने का निर्णय लिया गया है। इसके पहले कटंगी के उप तहसील का दर्जा प्राप्त रहा है। पाटन तहसील में फिलहाल लगभग पचासी हल्के और 230 गांव हैं। इसका विखंडन करके कटंगी को नई तहसील के रूप में आकर दिया जाएगा। जबलपुर से वाजिद खान की रिपोर्ट।
ये बरगी तहसील को अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हो पा रही, क्या आप मानते हैं वजह आप?
देखिए, एक तो शिवराज सिंह जी चौहान आदिवासी विरोधी, शिवराज जी के मालूम है आदिवासी बहुल क्षेत्र है, ताकि उनके पास में सुविधाएं ना पहुंचे, इसलिए शिवराज सिंह चौहान हमारे अपने सरकार के समय अधिसूचना सब कुछ हो चुका है, सिर्फ कैबिनेट की मोहर लगना बाकी है। पिछले बीस तारीख को, आज एक महीना हो गए हैं, पिछले बीस तारीख को विधानसभा में मंत्री ने आश्वासन भी दिया था कि एक महीने एक हफ्ते के अंदर कैबिनेट में चला जाएगा। हमारा तो सब कुछ प्रेस ही बन गई, सब कुछ हो गया है, सिर्फ कैबिनेट की मोहर लगना है और तहसील बन जाएगी एक हफ्ते के अंदर। लेकिन ये भेदभाव कर रहे हैं, वहाँ की जनता भी समझ रही कि बीस साल जब इनने कुछ किया नहीं था और जब कांग्रेस का विधायक आया, क्योंकि बीस साल बरगी में भाजपा के विधायक थे, न शिवराज जी को होश आया। और चूँकि शिवराज जी को अच्छे से मालूम है कि आदिवासी बहुल क्षेत्र है, इसलिए आदिवासियों को चाहे कॉलेज हो चाहे अस्पताल हो, जो भी कांग्रेस शासन ने किया है उसको बंद करने का काम शिवराज सरकार ने किया है। खुद तो कुछ कर नहीं पाए थे, जब हमने किया प्रारंभ तो यह रोक, रोकने का काम कर रहे हैं, अड़ंगेबाजी कर रहे हैं, चाहे चरगमा का कॉलेज हो, सारी योजनाएं हमारी रोक दी हैं। अब आठ महीने बाद तीन महीने के अंदर जो भी काम विकास कार्य बड़े रोके हैं, चाहे लिफ्ट इरिगेशन का हो, चाहे तहसील हो, तहसील तो इनको बनाना पड़ेगा, अभी पंद्रह दिन के अंदर बनाना पड़ेगा। जब तक बरगी नहीं बनेगी जब तक और कोई तहसील तहसील बन ही नहीं सकती, क्योंकि मैं माननीय उच्च न्यायालय की शरण में जाऊंगा। ये भेदभाव है, स्पष्ट रूप से दिख रहा है और शिवराज का आदिवासी चेहरा भी उजागर हो रहा है।
ये कटंगी और पौड़ा को नई तहसील बनाया गया क्या है?
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह जी को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ। ये बहुप्रतीक्षित मांग थी और मैं ईमानदारी से बात करूँ, ये 10 से 15 साल पुरानी मांग है और ये 2014-15 में हम इसको पूरा कर चुके होते। बदकिस्मती से 2013 का चुनाव में हार गया तो ये दोनों चीज़ें लंबित रह गईं। जैसे ही दोबारा 2018 में जनता ने मुझको आशीर्वाद दिया, हम इसके प्रयत्न में लग गए। मुख्यमंत्री जी ने आश्वस्त किया और आज उस आश्वासन को पूरा किया है। पौड़ा और कटंगी के मझौली का जो तहसीलें हैं, ये बनने का मार्ग प्रशस्त किया है। पौड़ा तहसील तो बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाती है कि अभी 25 से 30 किलोमीटर दूर से लोगों को मझौली आना पड़ता है। अब ये पौड़ा तहसील बन जाने के बाद में हम उसको इस तरीके से सेंट्रल स्थान पर लगाने जा रहे हैं कि किसी को भी 10, 12, 15 किलोमीटर से ज़्यादा ना चलना पड़े और तहसील मुख्यालय पर पहुंच जाए। मैं एक बार फिर से शिवराज जी को इसके लिए धन्यवाद देता हूँ।
गरीब क्षेत्र को तहसील नहीं बनाया गया।
संजय भाई से मेरा निवेदन है कि अपने गिरेबां में झांक के देख लें और 15 महीने के कांग्रेस के कार्यकाल में डीएमएफ में जो कुछ भी स्वीकृतियां मिली वो सिवाय उनकी विधानसभा की किसी और विधानसभा को दी हो तो बताएं। ये परंपरा उपेक्षा की किसने डाली है? ये KamalNath जी डाल के गए हैं। KamalNath जी से पूछिए उन्होंने इस परंपरा को क्यों डाला।
महाकौशल की उपेक्षा।
अभी के लिए बस इतना ही। हमारे चैनल में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।